जय हिंद साथियों, भारत माता की जय। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। पहला प्रश्न है, महलमोरिया नामक ऐतिहासिक स्थल जहां राजा संसारचंद्र एवं गोरखों के बीच युद्ध हुआ था, कहाँ स्थित है? आपके ऑप्शन है A Chamba, B Hamirpur, C Kangra, D Shimla. आपका सही उत्तर है ऑप्शन बी हमीरपुर। आपका दूसरा प्रश्न है, किसने राजा घमंडचंद को अपने साम्राज्य का आगे विस्तार करने से रोका? आपके ऑप्शन है A Jaisingh, B Ahmad Shah Abdali, C Jassa Singh, D Amar Singh Thapa. आपका सही उत्तर है ऑप्शन सी जस्सा सिंह। आपका तीसरा प्रश्न है, डलहौजी नामक पर्वतीय पर्यटन केंद्र निम्नलिखित में से किस राज्य में स्थित है? आपके ऑप्शन है A Jammu Kashmir, B Goa, C Kerala, D Himachal Pradesh. आपका सही उत्तर है ऑप्शन डी हिमाचल प्रदेश। आपका चौथा प्रश्न है, दक्षिण भारत के पठारी प्रदेश को कौन सी नदी दो भागों में विभाजित करती है? आपके ऑप्शन है A Tapi, B Sabarmati, C Mahi, D Narmada. आपका सही उत्तर है ऑप्शन डी नर्मदा। आपका पांचवा प्रश्न है, दक्षिण भारत की नदियों में सबसे लंबी नदी है। आपके ऑप्शन है A Godavari, B Narmada, C Kaveri, D Krishna. आपका सही उत्तर है ऑप्शन अ गोदावरी। आपका छठवां प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस नदी को वृद्ध गंगा के नाम से जाना जाता है? आपके ऑप्शन है A Godavari, B Kaveri, C Krishna, D Mahanadi. आपका सही उत्तर है ऑप्शन अ गोदावरी। आपका सातवां प्रश्न है, गोदावरी नदी का उद्गम स्थल है। आपके ऑप्शन है अ त्र्यंबक गांव, बी मुल्ताई नगर, सी प्रहरागिरी पहाड़ी, डी जनापाव पहाड़ी। आपका सही उत्तर है ऑप्शन अ त्र्यंबक गांव। आपका आठवां प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस नदी के मुहाने पर डेल्टा नहीं बनता है? आपके ऑप्शन है A Kaveri, B Tapi, C Godavari, D Mahanadi.
आपका सही उत्तर है ऑप्शन बी तापी। आपका नौवां प्रश्न है, निम्न में से किस नदी को उसकी पवित्रता के कारण दक्षिणी भारत की गंगा कहा जाता है? आपके ऑप्शन है अ Mahanadi, B Kaveri, C Krishna, D Godavari. आपका सही उत्तर है ऑप्शन बी कावेरी। आपका दसवां प्रश्न है, भारत की लवण नदी के नाम से जानी जाती है। आपके ऑप्शन है अ Mahi, B Sabarmati, C Banas, D Luni. आपका सही उत्तर है ऑप्शन डी लूनी। आपका ग्यारहवां प्रश्न है, भारत में प्रभावित होने वाली सबसे बड़ी नदी है। आपके ऑप्शन है अ Ganga, B Godavari, C Krishna, D Brahmaputra. आपका सही उत्तर है ऑप्शन अ गंगा। आपका बारहवां प्रश्न है, गंगा नदी को बांग्लादेश में किस नाम से जाना जाता है? आपके ऑप्शन है अ Padma, B Sangu, C मेघना, डी जमुना। आपका सही उत्तर है ऑप्शन अ पद्मा। आपका तेरहवां प्रश्न है, सुंदरवन का डेल्टा कौन सी नदी बनाती है? आपके ऑप्शन है अ Ganga, B Narmada Tapi, C Brahmaputra, D Ganga Brahmaputra. आपका सही उत्तर है ऑप्शन डी गंगा ब्रह्मपुत्र। आपका चौदहवां प्रश्न है, जोजिला दर्रा किस राज्य में स्थित है? आपके ऑप्शन है अ Himachal Pradesh, B Sikkim, C Uttarakhand, D Jammu Kashmir. आपका सही उत्तर है ऑप्शन डी जम्मू कश्मीर। आपका पंद्रहवां प्रश्न है, जम्मू से श्रीनगर का मार्ग किस दर्रे से होकर गुजरता है? आपके ऑप्शन है अ Zojila, B Pir Panjal, C Banihal, D Burzil. आपका सही उत्तर है ऑप्शन सी बनिहाल। आपका सोलहवां प्रश्न है, दामोदर नदी निकलती है। आपके ऑप्शन है अ छोटानागपुर पठार से, बी तिब्बत से, सी सोमेश्वर पहाड़ी से, डी नैनीताल के पास से।
आपका सही उत्तर है ऑप्शन अ छोटानागपुर पठार से। आपका सत्तरहवां प्रश्न है, कृष्णा नदी का उद्गम स्थल किसके समीप है? आपके ऑप्शन है अ Mahabaleshwar, B Pachmarhi, C Khandala, D Udhagamandalam. आपका सही उत्तर है ऑप्शन अ महाबलेश्वर। आपका अठारहवां प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी नदी प्रारंभ में अरुणा नदी के नाम से जानी जाती है? आपके ऑप्शन है अ Son, B Yamuna, C Chambal, D Kosi. आपका सही उत्तर है ऑप्शन डी कोसी। आपका बीसवां प्रश्न है, तिरंगे पर अशोक चक्र किसने लगवाया था? आपके ऑप्शन है अ Mahatma Gandhi, B Bhimrao Ambedkar, C Bhagat Singh, D Indira Gandhi. आपका सही उत्तर है ऑप्शन बी भीमराव अंबेडकर।